आज हम कुछ अलग तरीके से भिंडी प्याज की सब्जी बनाकर तैयार करेंगे। बहुत ही टेस्टी सब्जी बनकर तैयार हुई है। आप भी इस तरह से भिंडी प्याज बनाकर देखिएगा, आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका Shyam Rasoi में। तो चलिए फिर शुरू कर देते हैं बनाना। भिंडी प्याज की सब्जी बनाने के लिए मैंने यहाँ 300 ग्राम भिंडी ली है। भिंडी को पहले अच्छे से धोकर सूखे कपड़े से पोंछ लीजिए। यदि समय हो तो आधा घंटा इसे पंखे के नीचे सुखा लीजिए, इससे भिंडी बहुत अच्छे से सूख जाती है। अब हम भिंडी के दोनों साइड के किनारे कट कर देंगे। बड़ी भिंडी है तो उसके चार पीसेस कर लीजिए और छोटी भिंडी है तो दो पीसेस में कट कर लीजिए। भिंडी को हमने काट लिया है और यहाँ हमने दो प्याज लिए हैं। प्याज को मैंने स्लाइस में काटा है, लेकिन बहुत बारीक बारीक नहीं काटना है। ये देखिए, इस तरह से थोड़ा मोटा पीस ही मैंने रखा हुआ है। अब हम एक मसाला बनाकर तैयार करेंगे। इसके लिए मैंने एक चम्मच लाल मिर्च का पाउडर लिया है, आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर लिया है, ये तीखा कम होता है। एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच के करीब नमक लिया है। नमक आप अपने स्वाद के हिसाब से ले सकते हो। आधा चम्मच गरम मसाला और एक टेबलस्पून हमने यहाँ भुना हुआ बेसन लिया है। बेसन को हमने सात आठ मिनट के लिए मीडियम टू लो फ्लेम पर भून लिया था। तो यहाँ कच्चे बेसन का इस्तेमाल नहीं करना है, भुना हुआ बेसन लेना है। अब हम इन सभी मसालों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो ये हमारा मसाला बनकर तैयार हो चुका है। अब हमने जो भिंडी काट कर रखी हुई थी, हम ये सारा मसाला भिंडी पर डाल देंगे। अब हम हाथों की सहायता से ये सारा मसाला भिंडी पर अच्छे से मिक्स कर देते हैं। मिक्स करने के लिए यहाँ कोई तेल या पानी का इस्तेमाल नहीं करना है। हमने इसमें जो नमक डाला है उससे थोड़ी देर में नमी आ जाएगी और ये सारा मसाला अपने आप ही भिंडी पर चिपक जाएगा। और अब हम इसे पाँच मिनट के लिए रख देंगे। तो पाँच मिनट रखे हुए हो गए हैं भिंडी को और ये सारा मसाला भिंडी पर चिपक गया है। तो चलिए अब हम इसकी सब्जी बनाते हैं। सब्जी बनाने के लिए हमने यहाँ पर दो से तीन बड़े चम्मच सरसों का तेल लिया है। सरसों के तेल में ये सब्जी बहुत टेस्टी बनेगी। वैसे आप जो भी तेल पसंद करते हैं उसमें भी इसे बना सकते हैं। सरसों का तेल लिया है तो इसे अच्छे से धुआं उठने तक पहले मीडियम हाई फ्लेम पर गरम करेंगे। जैसे ही तेल में से धुआं उठने लगेगा, गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे ताकि तेल का टेम्परेचर कम हो जाए। जब तेल का टेम्परेचर कम हो जाएगा तब फिर से गैस की फ्लेम को ऑन करेंगे और इसमें एक चम्मच के करीब जीरा डालेंगे और इसे अच्छे से चटकने दीजिए। साथ ही एक चौथाई चम्मच अजवाइन डालेंगे। अजवाइन का फ्लेवर भिंडी में बहुत ही अच्छा आता है।
अब हमने यहाँ पर दो से तीन हरी मिर्चें ली है। साथ ही हमने जो प्याज काट कर रखे हुए थे वो भी इसमें डाल दीजिए। और अब हम मीडियम टू हाई फ्लेम पर प्याज को केवल एक से दो मिनट के लिए फ्राई करेंगे। प्याज को एकदम सॉफ्ट नहीं करना है, बाकी ये भिंडी के साथ सॉफ्ट हो जाएगा। तो अब हम इसमें साथ ही थोड़ा सा नमक डाल देते हैं। तो प्याज के हिसाब से नमक डाल दीजिए, मैंने आधा चम्मच के करीब नमक डाल दिया है। अच्छे से इसे मिक्स करते हुए भून लेंगे। ये देखिए, प्याज को हमने केवल एक दो मिनट के लिए ही पकाया है। प्याज ट्रांसल्यूसेंट सा हो गया है। अब हम इसमें ये सारी भिंडी डाल देंगे। और अब हम भिंडी को भी मीडियम टू हाई फ्लेम पर एक से दो मिनट के लिए भून लेंगे। इससे भिंडी खिली खिली बनती है, बहुत ही टेस्टी बनती है। तो मैं इसे कंटिन्यू चलाते हुए भून रही हूँ। भिंडी को हमने बस एक दो मिनट के लिए भुना है और अब हम इसे खुले में मीडियम टू लो फ्लेम करके पकाएंगे। मैं इसे ढककर नहीं पका रही हूँ, खुले में ही अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगी। बस बीच-बीच में आप इसे चलाते रहिए और पूरे टाइम गैस की फ्लेम को हमें मीडियम टू लो रखना है। अभी हमें भिंडी को पकाते हुए लगभग सात आठ मिनट हो गए हैं। भिंडी काफ़ी सॉफ्ट हो गई है और मैं इसे हर दो मिनट के बाद चला रही हूँ। अब हम इसमें आधा छोटा चम्मच के करीब आमचूर का पाउडर डाल देंगे। इससे भिंडी में बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आएगा। इसे भी बढ़िया से मिक्स कर देंगे और मिक्स करने के बाद अब हम भिंडी को फिर से एकदम बढ़िया से सॉफ्ट होने तक पकाएंगे। और ये लीजिए, आमचूर पाउडर डालने के बाद हमने छः सात मिनट और पकाया। भिंडी एकदम बढ़िया से सॉफ्ट हो गई है। तो बस गैस की फ्लेम को बंद कर दीजिए। ये देखिए कितनी बढ़िया भिंडी की सब्जी बनकर तैयार हुई है और ये खाने में भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। तो फ्रेंड्स, यदि आपको रेसिपी अच्छी लगी तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक शेयर करने के साथ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके।